बहुत बढ़िया लगी बहुत बढ़िया लगी बहुत दिनों के बाद इतनी अच्छी मूवी देखने को मिली पिक्चर में फेमिली ड्रामा है और बहुत ही अच्छा है इस तरह से चित्रित किया गया कि दिल खुत हो जाता है बहुत बढ़िया डायरेक्शन है और दो अलग-अलग जात के कल्चर को उन्होंने बताया है लेकिन बहुत अच्छा और बहुत काने बाने बहुत सूपर है फोल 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 पैसा वसून है और ये पिक्चर चलेगी आज अभी हेवी मौन्सुन है और सुपर का सोथा इसले कम पबलिक थी लेकिन जैसा मौसन साथ देगा ये बहुत पिक्चर चलेगी बहुत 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 मणिया केमिस्ट्री रनमीर्ट सिंक्यी और आलिया की मने पुराने जमाने का अमिताबोर रेका की जो केमिस्ट्री थी ने वो सेम अईशी लगती है धर्मिंदर, जयाजी, सबाना आजमी सब को डिफरेंट डिफरेंट रोल मिला है और सब बहुत अच्छी तरह से निभाया है उन लोग ने दुबारा तो मतलब क्या है लेकिन पिक्चर अच्छी है टाइम पास बहुत बनिया है गाना दो तीन गाने है बहुत अच्छा एक दुरगा-पुजा का चितरन है डोलारे-डोलारे करके वो है और दूसरी बात के हम लोग पुराने लोग है और पुराने गाने को इस तरह से सब्सक्राइध है की चित्रित किया गया है म 사स्तित इर्टिंग 5 से था जाते हैं थेंक्यू हय हुआ हई हलो हलो हम पहुत अची लगी बहूत अच्छी बहुत तेम बाद करें जो कंबेक किया है मतलब सर ने और इमोशन ट्राम कंवा EL स्वाहि करें एक यह ट्राम Kr बहुत मज़ा आया है तो अगर हम देखे जाए तो कभी खुशी गभी गम से अभी तक का टाइम लाइफ 2002-2022 यह जो 20 साल का स्पैम इसमें जो वक्त में जो बदलाव आया है जो तना को में जो वह बहुत बड़ी अभी विच्र बनी है एवर्म शुद ऑच्छ दिस को मज़े तो पूरी तरीक से बाहन के रखा एक्टॉलिम पता भी नहीं चला कि यह मैंने अभी जस्ट तैम देखा बाहन कितनी बड़ी मूवी थी तो अ पर्टी मिनिट मुवी मुझे पता भी नहीं चला कि वो टाइम कैसे निकला वेर इंट्रस्टिंग मुवी ने बिल्कुल बांद करका कहीं भी कसर में छोड़ी मैंने बताया जैसे 20 साल का एक टाइम का जो स्पैम है पर पांच में से फोस्तार दोनल है तैंक य। थैंक य। तैंक य। आपक य। रॉनी आ अइपारेज है य। आपिन एपारेज भी मिखना धरल बॉंड जो से अपना काम आता है फिल्म बहुत अच्छी बनाई है and very frankly film का production design, film का scale बहुत बड़ा है emotional scenes बड़े कमाल है मेरी problem film की direction से नहीं है film की direction दोने कमाल की है film की सबसे बड़ी problem है उसका screenplay जो second half में बड़ ही नहीं रहा है second half में एक point पैसा लगता है कि इन दोनों को plan आया की बस ठीक है हम दोनों को दोनों family को मिलवाना है तुम उधर चली जाओ, मैं उधर चला जाता हूँ उसके बाद film कुछ नहीं कर रही है it was a draggy screenplay dialogues बहुत कमाल है आप quirky dialogues की बात करो, आप comedy dialogues की बात करो आप emotional dialogues की बात करो everything was very good but जो problem है वो सबसे बड़ी लोग समझी नहीं रहे है कि screenplay was boring और end में आप एक threat create कर रहे हो कि बस अब ये film उठाएगी, end कुछ लेके जाएगी लेकिन end was so light कि शुरू हुआ और खत्म हो गया पता ही नहीं लगा कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ और सबसे बड़ी दिक्कत उस film की वही है कि अगर over the top louder characters नहीं दिखाये होते है because film के first आप में सब लोग बहुत over the top acting कर रहे है यार इतनी loud कोई नहीं करता है और I am a Punjabi, I know that इतने Punjabi loud नहीं होते है आप लोग अपने subject पे research ही नहीं कर रहे है और बले-बले हर चीज में अरे बले-बले नहीं होता है बहुत एक grade दोनों को अपना काम बहुत कमाल से आता है एक-एक frame, एक-एक space और पहले shot से दोनों की chemistry मनला कमाल है ऐसा लगता है कि दोनों को अपना काम जानते है और दोनों lovers है वो लग नहीं रहा है कि दोनों अलग-लग character से आते हैं, अलग-जाप से आते हैं but they know they work very well very frankly धरम पाजी को तो misuse किया है फिल्म में, उनका कोई काम है ही नहीं और जो है, मेरे साब से धरम पाजी का जो image है, उनको ये character करना ही जो नहीं चीये था, उन्होंने किया है, that's fine but it was not great यार मैं हूं कॉन स्टार देने वाला see, पैसा वसूल तो होता है because करन जोर की फिल्म में पैसा वसूल ना हो, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है फिल्म टू अनाहाफ स्टार आप गे and आदा स्टार में आलिया भट को एक्स्टा दे सकता हूं वो बहुत खूबशुरत लगी है आप गौट आम की बाद देखे Rocky और रानी की कहानी को अगर मुझे एक वर्ड में डिस्क्राइब करना है it's a blockbuster in block letters इतनी इतनी अच्छी स्टोरी इतनी डिफ्रेंट टाइब की स्टोरी है I think Bollywood को ऐसी स्क्रिप्ट चाहिए थी क्योंकि पहली बात तो इसमें बहुत सारी सोशल मेसेज़ेस है कि अगर एक लड़का क्लासिकर डांस कता है तो वो मुझरा नहीं है या दो लोग की relationship में कैसे compatibility चाहिए या family के ओपर कि family के रिष्टों को अगर आपको बांग के रखता है तो you can't be dominating तो आपको सबको एक साथ मिलके चलना है और जो भी अपने गोल से उनको अचीव करना है तो बहुत सारी सोशल मेसेज़ेस है फिल्म का high point उसका direction करन जोहर is back guys कभी खुशी गाभी गाम कल हो ना हो चाहिए वो produce करें या direct करें उनकी movie में वो जो family value होती है वो है इसमें भी family values है और जितने भी किर्दार हैं बहुत ही अच्छे से लिखे गए हैं और रनबीर और आलिया तो they set the screen on fire बहुत ही ज़्यादा जबदस chemistry है दोनों की और उसके साथ साथ जितने भी seasoned actor है धर्मेंदर जी हो, शाबानाजमी जी हो जयाब अच्छन जी हो इतना heartwarming था सब को देखना सब दोने अपने किर्दार इतने अच्छे से निभाए जयाजी का वो strict role, बहुती stern role और उसके साथ साथ वो शाबानाजमी जी का वो इतनी graceful लगी और धर्मेंदर जी भी अपने रोल में इतने अच्छे कि उनकी आदाश्ट बीच-बीच में भूल जाते है और I think रनभी सिंगी, he's a versatile कि वो कोई भी उनको wide range of role या पद्वामत मूवी में उनका कैसा रोल था तो I think he's a versatile और बहुती थौरव प्रफेशनल है जो डोला रे डोला गाने पर दांस के हम लोग तो देखती रहे गए कि मतलब what all he can do और आलिया भी बहुती ऐलिगेंट लगी और उसके साथ साथ assertive भी है कि women empowerment के उपर message देती है कि आप चुपचाव, suppress मत होए अपनी आवाज उठाए तो बहुत सारी social messages है music बहुत अच्छा है प्रीतम का चाहे वो तुम क्या में ले गाना हो या फे धिंडोला बहुत अच्छे से spectacular sets, wonderful production design बहुत इरिच, you know, cinematography मनुशन अंदन की editing में मैं कहूंगा crisp है क्योंकि बहले ये तीन गेंटे के आप कहीं बोर नी होंगे entertaining है तो नितिन बैत की editing बिल्कुल perfect है और direction तो ही भी ये मिसाल तो I think it's a must watch it's a family entertainment तो आप कहने का मतलब है क्योंकि music अच्छा है story अच्छी है social message है direction अच्छा है तो it is all out blockbuster I'll go with four stars सिरफ मुझे लगा की और कुछ parts में थोड़ा सा मतलब और सुदार हो सकता है तो four stars is good enough I.P Rocky और Rani ने बहुत अच्छा story को develop करके बहुत अच्छी मुवी बनाई है बहुत अच्छी लगी मुवी तन्बीर नालियन फिर बापस अपनी chemistry बेल्ड करके एक बहुत अच्छे तरीके से अपने रोल को portrait किया है और audience को बांद के रखा है वो तो evergreen actor है धर्बेन जी is my one of favorite मतलब कि मैं उनको जब देखा तो खुश हो गया और उन्होंने हर एक scene पर जान डाल दी जया बच्चन को आप देखोगे तो आपको लगेगा कि ऐसी औरत भी हो सकती है मतलब उन्होंने इतना अच्छे तरीके से नेगेटिग और फोटरे किया वो उनको देखे तो और वज़ा गया मतलब कि आप समसकते हो कि कोई old actor हो या new generation के actor तो सब लोगोंने बहुत अच्छा गान किया गाना अच्छा है तूम क्या मिले वाला तो मतलब अच्छा गाना ता और बाकी जो सादी में चल रहा था वह गला भी बहुत अच्छा था पर जो मैसेज दिया गिया है वह बहुत अच्छा अगर ऐसी सोच कोई रखता है तो उसको वाकिए में चेंज करना चाहिए कि कि किसी जनरेशन या किसी आप मेल फिमेल से डिसाइड नहीं कर सकती कि किसके लिए क्या चीज है पैसा मसूल था फूल पैसा वसूल था टाइम ऐसा नहीं लगा कि मैंने वेस्ट किया बहुत अच्छे से में को लगा कि मैंने अच्छी जागा इन्वेस्ट किया हाँ ज़रू रहेंगे यह तो आपका 100% बांद के रखता उन्होंन से क्या होता है कई बर सीन्स के एकोर्डिंग बैग्राउंड वैसे दिखने चाहिए तो वो थोड़ा सा ज्यादा कलरफू लगते हैं तो उससे इंपेक्ट नहीं हो पाता बस में को यहीं दो पॉइंट्स लगे तो सारी चीज अच्छी थी चार चार बहुत अच्छी फिल् पर एक नए तरीके से इट वोज नाइस नाइस क्या वो तो हमेशा से अच्छी एक्ट्रिस है तो उन्होंने अपना बहतरीन काम किया है यहां पर हाँ थोड़ा उनकी पंजाबी टोन को लेकर थोड़ा दिक्कत था बट इट वस नाइस करन सर की फिल्म और ड्रामे ना हो त अब दिखने मिलता है तो आप यह देख सकते हैं और डायरेक्शन उनकी हमेशा अच्छी रहती है तो नहीं मादब एंटेटेनर पॉपल से देख सकते हो आप फ्री हो तो बट एक मुमेंट के बाद आप बोर हो जाएंगे अच्छी फिल्म है बहुत ही जादा अच्छी है कुछ अच्छा वर्ल्ड मैं सोचना चाहूंगा इसके लिए उतनी अच्छी एक जो थेटिकल एक्सपीरियंस है जो हम आजकल मिस कर रहे हैं जो आजकल के फिल्म हम लोग एक्शली वेट करते हैं जो बहुत महीनों में एक इसे तो हर फ्राइड़ एक फिल्म रिलीजस होती है वार महिनों में जो एक बार एक फिल्म आती वह दिस इस रखी एंड़ नहीं धूर ऑन के अच्छी एकपल इन वरिश्टी एफ बहुत चोटी फैमिली से आते तो वैसे लगते हैं इसमें बहुत रिच फैमिली से दोनों ठीक है तो वैसे लग रहे हैं तो chemistry actually actor की chemistry हमें film को देखने पर मजबूर करती है मतलब मतलब धरम सर को अभी हमने ताज में लास्ट देखा था ठीक है बट वो बहुत कम सा रोल था बट यहां पे जो एक अब हम जब जैसे बॉलिवूड सुनते आए हैं फील करते आए हैं तो इन लोगों के होने से एक वो टच रहा है बॉलिवूड का जो जिसने एक वर्ड लेवल पे एक समय में पहचान बनाई थी कि अच्छा धर्मा प्रोड़क्शन हो गया यह श्राजा द्यारद वेरी बि एक तो जो अनकी इमेज है उनकी इमेज है वわか। प्सरी को ट्रिंच होती है क्यश्वय हो endpoint में थे टो इसम्हेच माइन ऐस तो उसमें वह रहा अच्छा किया है वाचक था बहुत अच्छा किया गोँज्स कूल श्राह नैं पीसमारे से इसुम अन मैली अच्ushा लागा तो उ प्र sacrificiशन रॉला अंड डोला वह स्थीर तरी तर फॉल वाह्सा फॉल के तिया विलuld दो धिर्च कृषtså वाह्सा क्या हुआ। व्रम खॉलम ब भींड्सार गालственपा के तंडा में वाह्सा कृषिर्बूस तूम जाता टांज्ळग। I would give it more than five if I had to. Thank you.